हाय दोस्तों, मेरा नाम राहुल है और मैं मेडिसिन से रिलेटेड चीज़ों पर रिव्यू लिखता हूँ। आज मैं आपके लिए कुछ कूल ट्रिक्स एंड इंफॉर्मेशंस लेकर आया हूँ जो कि स्किन लाइट्स के बारे में है। आज ये क्रीम बहुत सारे लोग यूज़ कर रहे हैं, बट उनसे अगर पूछा जाए कि ये क्रीम उन्हें किसने सजेस्ट किया है, तो 90% लोग तो ऐसे होंगे जो बोलेंगे कि मेरे फ्रेंड्स ने सजेस्ट किया है या फिर मेरे फ्रेंड सर्कल में कोई यूज़ कर रहा था तो उसी ने बतलाया है एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बट कोई ऐसा नहीं बोलेगा कि मुझे डॉक्टर्स ने सजेस्ट किया है, क्योंकि ये क्रीम है ही ऐसी कि इसे डॉक्टर सजेस्ट करेंगे ही नहीं, क्योंकि ये फेस के लिए सेफ़ नहीं है। और अगर आप इसे यूज़ करते हैं तो मैं आपको बताऊंगा कि इसे सेफली कैसे यूज़ कर सकते हो। ये तीन केमिकल से मिलकर बना एक क्रीम है जो कि जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। पहला केमिकल है hydroquinone, tretinoin, mometasone furoate cream. Hydroquinone जो कि आपके फेस को इस लाइट लाता है, जैसा कि इसका नाम भी है skin lite cream. सो आप समझ ही जाओगे कि skin lite cream का फंक्शन क्या होगा। तो इसलिए मैं इसको छोड़कर मैं इसके कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के बारे में बताता हूँ आपको। ये एक्चुअली लोग बहुत सारे इसको यूज़ कर रहे हैं, बट उनके इसके बारे में पता नहीं है, क्योंकि लोग अक्सर देखते हैं कि यूज़ करते करते उनके फेस पे रेडनेस आ जाती है, किसी के स्किन स्क्रैचेस आते हैं, तो ये सब प्रॉब्लम्स आते हैं इसे यूज़ करने के बाद। तो इन सब प्रॉब्लम से कैसे रिलीफ मिल पाएगा मैं आपको बताऊंगा। सो दोस्तों, ये हमारा क्रीम है, चलिए इसको एक्सपोज करते हैं। जैसे ही खोलोगे आपको इसके अंदर से एक पर्ची मिलेगी जिसमें लिखा होगा सारा कुछ इंडिकेशन वगैरह कि कैसे कैसे आपको यूज़ करना है, ये किस चीज़ों से बना होता है। तो अंदर से हम लोगों का क्रीम कुछ ऐसा दिखेगा। एंड यहाँ पे निकालने के बाद अगर हम आपको दिखलाएं तो सॉरी, यहाँ पे मेरा मोबाइल का कैमरा थोड़ा क्वालिटी डाउन है, सो यहाँ पे साफ साफ क्लीन नज़र नहीं आ रहा है। वैसे मैं आपको बतला देता हूँ, यहाँ पे ये केमिकल्स इन्फॉर्मेशंस लिखे हुए हैं कि कौन से केमिकल्स कितना इंक्लूड है इन क्रीम में। सो ये आपके लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है।
ओके, तो इसको ओपन करने की ज़रूरत तो है नहीं क्योंकि आप सब देख ही चुके होंगे कि ये क्रीम कैसे होती है। एग्जैक्टली मैं आपको यहाँ पे इस क्रीम को यूज़ करने के बारे में बताने वाला हूँ, क्योंकि लॉट्स ऑफ पर्सनस तो इन्हें सही से गाइड नहीं कर पाते हैं, या फिर बहुत सारे लोग इसे गाइड तो करते हैं बट ये सही इंस्ट्रक्शंस नहीं बता पाते हैं। सो इंस्ट्रक्शंस सही से पढ़ ले पहले, इसमें बिल्कुल सही इंस्ट्रक्शंस लिखी होती है। यहाँ पे एक वार्निंग लिखा हुआ है जो कि आपको लिखा होता है कि इसको फ्रीज़र में नहीं रखना है या फिर ऐसे जगह में नहीं रखना है जहाँ पे फ्रीज हो जाए, इसको कूल प्लेस में रखना है और बच्चे से दूर रखना है। ओके, सो मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसको यूज़ कैसे करते हैं। इसको यूज़ करने का तरीका ये है कि ये स्पेशली रात को यूज़ होता है, बट आप पहले अच्छे से फेस को फेस वॉश से क्लीन कर लें, उसके बाद टॉवल से अच्छी तरह से पोंछ लें और इसको रगड़ रगड़ कर नहीं लगाना है। इसको आप अच्छे से एक लेयर बना लें अपने फेस पे, वरना अगर आप रगड़ोगे तो इससे फेस पे रेडनेस वगैरह आ जाते हैं। बहुत सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम होती है, बट वो उनके लिए ये है कि वो अच्छे से इसे रगड़े नहीं, इसे सिर्फ हल्का हल्के हाथ से क्रीम को अपने फेस पे रख लें। सो इससे होगा क्या कि वो क्रीम एब्जॉर्ब करेगी सारा अपने फेस पे, स्किन एब्जॉर्ब कर लेगा तो वो ठीक रहेगा। आप खुद से रगड़ेंगे तो उस पर रेडनेस आ जाएगी फेस पे, और बहुत सारे लोगों के साथ ये प्रॉब्लम्स आती हैं। एंड कभी कभी ये होता है कि फेस से स्किन छूटने जैसा लगता है, तो बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे में करना क्या है, और इस क्रीम्स को दिन में 2 बार या 3 बार यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ आप नाइट लगाएं तो बेहतर होगी। और बहुत सारे लोग इसको यूज़ करते हैं कि इससे फेस क्लीन करूँगा एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा होते हैं सबके पर्पस, बट ये एग्जैक्टली फेस क्लीन करने में ही काम आता है। मगर अगर इसको आप रेगुलरली यूज़ करें तो आपके स्किन बहुत पतले हो जाते हैं। इसलिए इसको मैं तो बोलूँगा कि आप हफ्ते में 3 मरतबा यूज़ करें एंड धीरे धीरे ही सही आपके Scars हट जाएंगे एंड बहुत सारे जो भी कील मुहासे होंगे आपके फेस के सारे क्लीन हो जाएंगे। और हाँ, इसे आँख के कांटेक्ट में नहीं रखना है, I mean आँख के सामने भी नहीं लेके जाना है, क्योंकि आँख के नीचे अराउंड फेसेस होते हैं, फेसेस एरिया में आँख के नीचे में नहीं लगाना है। इसके इंडिकेशन में खुद लिखा होगा जो कि मैं बता दे रहा हूँ आपको। सो इसको फेस पे अच्छा से सिर्फ रख लेना है। एंड बहुत सारी चीज़ें इसके ऐसे भी होते हैं इफ़ेक्ट्स के, चमड़े हल्के हल्के उखड़ने लगते हैं, चमड़ों से वाइट वाइट सा निकलने लगता है और Pimples कभी कभी निकल जाते हैं। तो उनसे डरने की बात नहीं है, अपने सामने मेडिकल्स, नज़दीकी मेडिकल से इसके लिए सलाह ले सकते हो। और मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और आपको सब्सक्राइब करें मेरे चैनल, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक पे वीडियोस बनाता हूँ। एंड अगर आपको कोई सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।